Okay guys, सो कैसे हो आप लोग? I hope so you all are fine and fit. Okay so <clears throat> guys, आज मैं क्या करने जा रहा हूँ, आज मैं आपके जो फिजिक्स का आ, पेपर था, फिजिक्स का जो सैम्पल पेपर था, उसका आज मैं पार्ट टू वीडियो दे रहा हूँ आपको, जिस पार्ट टू में मैंने क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स से आगे एक्सप्लेन किया है। ओके, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स से लेकर के जो भी फिफ्टी फाइव तक के क्वेश्चन हैं उनको मैंने क्या किया है गाइज, एक्सप्लेन किया है। ओके, तो चलिए जल्दी से वीडियो को करते हैं शुरू। आप इसको भी क्या करोगे, मैच करके देखोगे, मिलाओगे कि आपने कितना आंसर्स जो है वो करेक्ट किया है, कितना रॉन्ग किया है। ओके, एंड फिर हम लोग लेटर ऑन आज भी एक पीडीएफ भी मैं इसके साथ साथ दूंगा, इस वीडियो के साथ साथ एक नया पीडीएफ, एक नया सैम्पल पेपर भी मैं आज आपको दूंगा। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप देख लेना। और आज वाले सैम्पल पेपर को आपको क्या करना है, मार्कअप करके फिर से एक टेस्ट देना है। एंड then आफ्टर इसका भी मैं फिर आंसर रिलीज़ करूँगा as a video format, video के फॉर्मेट में मैं बना करके दूंगा। तो आपको रेगुलर ये तीन चार वीक अगर लगातार ये ऐसा कुछ प्रैक्टिस हो जाए तो this will help you more than in, in improving your marks. आपके मार्क्स को इम्प्रूव करने में ये काफ़ी हेल्प करेगा गाइज। ओके, एंड आपका ये मार्क्स डेफिनेटली अच्छा स्कोर बूस्ट करा देगा, आपको एक प्रैक्टिस करा देगा ये पूरा जो सीरीज़ हम लोग बना रहे हैं। ओके, तो चलिए जल्दी से अब वीडियो को करते हैं शुरू without wasting any time. Okay guys, so now you can see यहाँ आ, आप देख सकोगे कि यहाँ पे आ, हम लोग अबाउट ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस ये इधर कर चुके थे यहाँ तक। अब सेक्शन बी यहाँ से शुरू होता है गाइज, एंड सेक्शन बी में भी ऐसे कुछ इंस्ट्रक्शंस हैं गिवन कि अटेम्प्ट एनी ट्वेंटी क्वेश्चन, तो इससे उतना कोई खास मतलब नहीं है, ये इंस्ट्रक्शंस वगैरह आप जानते हो ऑलरेडी, तो ये इंस्ट्रक्शंस मुझे बतलाने की ज़रूरत नहीं है। मेनली स्टार्ट होता है गाइज क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स से, एंड क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स हमें क्या कह रहा है, let us सी। ओके, तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स कह रहा है गाइज कि a positively charged particle moving due to moving due to east enters in a region of uniform magnetic field directed vertically upward. Okay, vertically upward की तरफ डायरेक्ट किया हुआ है, यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड है, तो पार्टिकल क्या होगा? ओके, पार्टिकल क्या होगा? ऑप्शन है आपके पास move in the circular path with increase speed, दूसरा है get deflected in the vertically upward direction, तीसरा ऑप्शन है guys move in the circular path, circular path में मूव करेगा with in decrease speed, and last option है guys move in a circular path with the uniform speed. तो इस तरह से आपके यहाँ पे चार ऑप्शंस हैं। तो गाइज सही ऑप्शन, करेक्ट ऑप्शन हमारा कौन सा हो जाएगा? Option number D, move in a circular path, है ना, with a uniform speed. Uniform speed से मूव करेगा गाइज।
कैसे मूव करेगा देखो एक्सप्लेनेशन इसका आप समझो। कहा गया है यहाँ पे ध्यान से देखो, यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड जो कि डायरेक्टली वर्टिकली अपवर्ड में मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन लग रहा है, यानी कि बी का जो डायरेक्शन हो गया गाइज वो अपवर्ड डायरेक्शन में हो रहा है। ओके, और, अ, पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल है जो ईस्ट की तरफ मूव कर रहा है, ईस्ट की तरफ। तो आप यूजुअली, अ, ईस्ट मान लेते हैं हम कि इस साइड है ईस्ट हमारा, तो इस साइड जो है पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल मूव कर रहा है, तो जिधर पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल मूव करता है उसी डायरेक्शन में तो हमारा क्या होता है, उसी डायरेक्शन में हमारा जो है ये, अ, करंट का फ्लो होता है गाइस। तो करंट का फ्लो आपको इस डायरेक्शन में मिल गया, तो करंट का फ्लो मिल चुका है आपको, एंड आपको मिल चुका है यहाँ पर, अ, करंट के फ्लो के साथ साथ मैग्नेटिक फील्ड। तो डेफिनेटली यहाँ से जो फोर्स एग्जर्ट होगा वो इससे, अ, बॉडी से अपवर्ड डायरेक्शन में एग्जर्ट होगा गाइस, एंड अपवर्ड, अ, डायरेक्शन में एग्जर्ट होगा तो ये इसको, इसको क्या करेगा, सर्कुलर मोशन में मूव कराने में हेल्पफुल होगा। एंड सर्कुलर मोशन में मूव कराएगा तो सर्कुलर मोशन भी कैसा, सर्कुलर मोशन का तो यहाँ तीन तीन आंसर है, एक दो तीन आंसर है, ये वाला सिर्फ नहीं है सर्कुलर मोशन में। तो यहाँ तीन ऑप्शंस है, तो तीनों ऑप्शंस में से देखो एक है इंक्रीज्ड स्पीड में, एक है डिक्रीज्ड स्पीड में, तो ये दोनों नहीं हो सकता गाइस। क्यों? क्योंकि यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड है और पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल भी एक ही है, उसमें कोई इंक्रीमेंट नहीं आ रहा है। तो जो करेक्ट ऑप्शन आपको यहाँ पे मिलेगा वो डेफिनेटली आपको कौन सा करेक्ट ऑप्शन मिलेगा गाइज, वो करेक्ट ऑप्शन आपको मिलेगा ऑलवेज ये ऑप्शन नंबर डी मिलेगा। ओके, तो option number D will be the correct answer. चलिए आगे बढ़ते हैं गाइज क्वेश्चन नंबर 27 पे। क्वेश्चन नंबर 27 हमारा क्या है देख लेते हैं जरा। तो 27 क्वेश्चन मैंने ले लिया है and let us read the 27 number question. If the potential in volt in a region is expressed by this thing, okay, the electric field in Newton per coulomb at point this is equal to, इस पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होगा? न्यूटन पर कूलम में इलेक्ट्रिक फील्ड पूछा जा रहा है तो क्या होगा गाइज, ये हमारा सवाल है, ये हमारा क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग चलिए अब हम लोग सॉल्व करते हैं। तो आपको इलेक्ट्रिक फील्ड कभी भी निकालना हो और पोटेंशियल गिवन हो, तो पोटेंशियल गिवन हो तो क्या वैल्यू हो जाता है, D V upon D X हो जाता है। तो ये x ज़रूरी नहीं है क्योंकि पोटेंशियल जो है ये आपका x बाई z तीनों ही डायरेक्शन में है और उसका वैल्यू ये है, तो v d v by d x कह सकते हैं, अगेन कह सकते हैं d v by d y कह सकते हैं गाइज, फिर कह सकते हैं d v upon d z. तो तीनों ही पार्ट में होगा और यहाँ आई कैप के रेस्पेक्ट में, यहाँ जे कैप के रेस्पेक्ट में और यहाँ पे के कैप के रेस्पेक्ट में इसको डिफ्रेंशिएट किया जाएगा। तो जब आप डिफरेंशिएट करोगे, हाँ, और ये किस चीज़ में होगा, ये होगा माइनस में, किस चीज़ में होगा, माइनस में। तो सबसे पहली बात तो माइनस वाला ही कोई आंसर होना चाहिए, यानी कि ये वाला आंसर रॉन्ग क्योंकि इसमें माइनस है नहीं। अब बचता है हमारे पास ए, बी और सी, ये तीन ऑप्शंस बचते हैं। तो तीन ऑप्शंस में से चलिए चेक करते हैं।
तो हम लोग चेक कर लेते हैं पहले एक्स वाले टर्म को, ये एक्स वाला टर्म को हम लोग चेक कर लेते हैं। तो एक्स वाला टर्म है गाइज सिक्स एक्स वाई और इसका डिफरेंशिएशन जब एक्स के रेस्पेक्ट में होगा, डी एक्स के रेस्पेक्ट में, तो देखो क्या हो जाएगा, सिक्स कांस्टेंट बन करके बाहर आ जाएगा, बाई तो एक्स के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट होगा नहीं, और एक्स एक्स के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट होकर के वन आ जाएगा, मतलब सिक्स आई कैप आ जाना चाहिए पहला टर्म। तो पहला टर्म इसमें थ्री आई कैप है, नहीं होगा, इसमें टू आई कैप है, नहीं होगा गाइज, तो सिक्स आई कैप किस में है, सी में, तो option C will be the correct option. बाकी आपको ज़्यादा कुछ सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं है, आप इतना से भी अंदाज़ा लगा सकते हो। ओके गाइज, चलिए आगे बढ़ते हैं अब क्वेश्चन नंबर 28 पे। तो 28 नंबर क्वेश्चन आपका क्या कह रहा है कि two equal and negative charges हैं, माइनस क्यू फिक्स है कहाँ कहाँ पर, point zero A and zero minus A पे फिक्स्ड है। Okay, zero A and zero minus A पे फिक्स्ड है। तो हमारा ये वाला हम लोग ने दो एक्सिस ले लिया, एक है ज़ीरो ए पे फिक्स्ड, एक है ज़ीरो माइनस ए पे फिक्स्ड। इस दो जगह पे दो इक्वल चार्जेस फिक्स्ड हैं, ठीक है, टू इक्वल नेगेटिव चार्जेस। यहाँ भी माइनस क्यू चार्ज है गाइज, यहाँ पर भी माइनस क्यू चार्ज है। अब क्या किया जा रहा है, एक पॉजिटिव चार्ज कैपिटल क्यू को रिलीज किया गया है फ्रॉम टू ए ज़ीरो पॉइंट। तो टू ए ज़ीरो पॉइंट यहाँ कहीं होगा, मान लेते हैं यहाँ तक का डिस्टेंस है, यहाँ तक का डिस्टेंस टू है, तो यहाँ से क्यू चार्ज को रिलीज किया जा रहा है, एक्स एक्सिस पे ही रिलीज किया जा रहा है। तो क्यू चार्ज विल बी, तो क्यू चार्ज के साथ यहाँ पे क्या सिचुएशंस देखने को मिलेगा ये आपको पूछा जा रहा है गाइस। तो ये क्या करेगा, ये पॉजिटिव नेगेटिव है तो देखिए नेगेटिव इधर भी अट्रैक्ट करेगा, नेगेटिव इधर भी अट्रैक्ट करेगा, क्योंकि ये दोनों ही नेगेटिव चार्जेस हैं। तो ये चार्ज को अट्रैक्शन होने का एक फेनोमिना इधर, एक फेनोमिना इधर, एक फेनोमिना इधर, एक फेनोमिना इधर मिलेगा। लेकिन क्योंकि ये कांस्टेंट फोर्स होगा तो ये ऑस्किलेट नहीं कर पाएगा। मतलब पहले ऑस्किलेशन जैसा सिचुएशन बनेगा ज़रूर कि ये up down up down oscillate करे, बट एक्चुअल में इसका ऑस्किलेशन नहीं हो पाएगा, बिकॉज जो दोनों फोर्सेज हैं वो इक्वल है गाइस। तो दोनों फोर्सेज जब यहाँ पे इक्वल लग रहे हों इधर और इधर के, तो यहाँ पे बीच में एक रिजल्टेंट फोर्स आएगा और सिर्फ इस डायरेक्शन में मोशन होगा, तो ये एस एच एम कभी नहीं होगा। तो इसमें ऑप्शन है एग्जीक्यूट एस एच एम, ये तो नहीं हो सकता है क्योंकि एस एच एम यहाँ पे बता रहा है कि एस एच एम करेगा। नेक्स्ट है move to the origin and remains in rest, origin की तरफ मूव कर जाएगा और रेस्ट में हो जाएगा। तो मूव तो करेगा ओरिजिन की तरफ, डेफिनेटली ओरिजिन की तरफ जाएगा, और ओरिजिन की तरफ जाने के बाद भी यहाँ से फोर्स लगते रहेंगे तो रेस्ट में रुक जाए ये डेफिनेट नहीं है, क्योंकि इस पे जो भी फोर्स लगे हैं वो तो कंटिन्यूअसली एक्ट हो रहे ही होंगे गाइस। तो थोड़ा सा सिचुएशन इसका बनता तब जब यहाँ पर मूवमेंट जो होता वो सिर्फ इसी फोर्स के कारण होता।
अच्छा, नेक्स्ट क्या है, एग्जीक्यूट ऑस्किलेशंस। ऑस्किलेशंस एग्जीक्यूट करेगा लेकिन एसएचएम नहीं करेगा। तो गाइज ये ऑप्शन ज़्यादा करेक्ट लग रहा है क्योंकि एसएचएम नहीं करने की बात इसमें आई है और लास्ट है मूव टू इन्फिनिटी, इन्फिनिटी तक तो मूव करेगा नहीं, तो option B is more correct. हाँ, अगर ऑप्शन बी नहीं होता है तो you can go with option A. Option A के साथ आप जा सकते हो कि ऑरिजिन की तरफ मूव करेगा और फिर कहाँ रुक जाएगा, रेस्ट में रुक जाएगा। ऐसे आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, एग्जीक्यूट एसएचएम, है ना, execute oscillation but not SHM. चलिए ठीक है, आगे बढ़ते हैं गाइस क्वेश्चन नंबर 29 पे। जितना फास्ट हो सकता है उतना फास्ट हम लोग इसको ख़त्म कर लेते हैं ताकि आप इजीली इसको समझ सको और जल्दी से जल्दी इसको कंप्लीट कर सको। ओके, तो क्वेश्चन नंबर 29 है हमारा कि स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर है जिसमें 1000 वोल्ट लाइन था, डिलीवर किया है 20 एम्पियर एंड 120 वोल्ट पे, 120 वोल्ट के सेकेंडरी कॉइल पे, और इफिशियंसी है 80%। इफिशियंसी कितना परसेंट है, 80% है गाइस। तो आपको पूछा जा रहा है कि जो करंट ड्रॉन होगा उस लाइन से वो कितना होगा। ओके, तो करंट ड्रॉन होगा तो कितना होगा, देखो मतलब दो कॉइल है, एक प्राइमरी कॉइल और एक सेकेंडरी कॉइल। तो एक में 1000 वोल्ट लाइन है, आप देख ही रहे हो, और 20 एम्पियर के साथ है, और दूसरा में 120 वोल्ट है, और कितने एम्पियर के साथ रहेगा, यही आपका क्वेश्चन अराइज यहाँ से होता है। तो चलिए देखिए यहाँ पे इसको हम लोग बनाएंगे कैसे। अगर हमको इफिशियंसी निकालना है तो इफिशियंसी इज इक्वल टू क्या होता है, आउटपुट डिवाइडेड बाई इनपुट होता है। तो आउटपुट और इनपुट अगर हम लोग डिवाइड करेंगे तो आउटपुट हमको मिल कितना का रहा है ये हमको दिखाना है यहाँ पे सबसे पहले। तो, तो डिलीवर है आउटपुट ऑफ 20 एम्पियर एट 120 वोल्ट। तो आउटपुट मिल रहा है 20 एम्पियर का, कितने वोल्ट पे मिल रहा है, 120 वोल्ट पे। तो 20 इंटू ये कर दिया हमने, 120 कर दिया हमने गाइस। और नीचे हम लोग क्या लिखेंगे, इनपुट। तो इनपुट कितने एम्पियर पे है हमें नहीं पता, तो इनपुट एम्पियर हम एक्स मान लिए, एक्स इंटू क्या कर दिए हमने, 1000 कर दिया, क्योंकि 1000 वोल्ट का इनपुट था। ओके गाइज, तो 1000 वोल्ट का इनपुट था, ये हमने कर दिया। अब इसके अलावा यहाँ पे क्या करना है, जब इतना हम लोगों ने लिख दिया तो ये किसके बराबर है, 80% इफिशियंसी के बराबर। तो 80% इफिशियंसी को हम क्या लिखेंगे, 80% को 80 बाई हंड्रेड लिखेंगे। तो इस ज़ीरो से ये ज़ीरो कैंसिल, ये ज़ीरो से यहाँ का ज़ीरो कैंसिल गाइज, फिर ये वाला ज़ीरो से ये कैंसिल, और ये वाले ज़ीरो से भी ये कैंसिल। ऑलमोस्ट हमने सारे ज़ीरोज़ को कैंसिल आउट करके ख़त्म कर दिया। तो ऊपर वाले पार्ट में बचा है ट्वेल्व इंटू टू यानी कि twenty four upon x is equal to इधर एट बचा है गाइज। एट से भी इसको कैंसिल आउट कर दो थ्री टाइम, तो finally you can see x is equal to क्या आ गया, तीन एम्पियर आ जाएगा आंसर। तो तीन एम्पियर है ऑप्शन, हाँ है, बिल्कुल है, option number A will be the correct option guys. चलिए आगे बढ़ते हैं इसी तरह से क्वेश्चन नंबर थर्टी पे। ओके, तो क्वेश्चन नंबर थर्टी क्या है कि जब भी मैग्नेट को मूव किया जाए आइदर टुवर्ड्स और away from the conducting coil, EMF is induce, EMF induce होता है एंड Magnitude in which independent independent of, तो उसका जो मैग्नीट्यूड होगा वो इंडिपेंडेंट होगा, किस चीज़ से इंडिपेंडेंट होगा? तो नंबर ऑफ टर्न्स से तो नहीं हो सकता है, क्योंकि नंबर ऑफ टर्न्स जितना ज़्यादा बढ़ेगा उसके अकॉर्डिंग उसका ईएमएफ उतना ही ग्रेटर होगा guys. Resistance of the coil, हाँ यही होगा guys, resistance of the coil पे डिपेंडेंसी नहीं होता है। स्पीड पे भी करेगा क्योंकि वेलोसिटी ज़्यादा रहेगा तो भी ईएमएफ बढ़ेगा, और स्ट्रेंथ ऑफ मैग्नेटिक फील्ड इस पे तो ऑफ कोर्स करेगा, B is also directly proportional to EMF, मतलब इन तीनों पे करेगा तो इंडिपेंडेंट किस पे होगा गाइज, बी ऑप्शन, यानी रेसिस्टेंस ऑफ द कॉइल के इंडिपेंडेंट होगा। अगला क्वेश्चन है गाइज कि angle of dip at 90 at 90 degree पे जब एंगल ऑफ डिप हम लोग निकालते हैं, ओके, तो एंगल ऑफ डिप क्या हो जाता है? तो एंगल ऑफ डिप कहाँ पर ऐसा बनता है, 90 डिग्री भी बनता है, तो 90 डिग्री कहाँ पे बनेगा एंगल ऑफ डिप आप निकालोगे तो देखो यहाँ आ, मतलब अर्थ अगर हम लोग लेते हैं तो अर्थ का यहाँ पे दो गो पोल्स होता है, इधर और इधर, और इसी के रेस्पेक्ट में यहाँ पे जब एंगल ऑफ डिप आता है तो इसके इक्वेटर वाले लाइन पे आता है, तो यहाँ पे ये 90 डिग्री बनाएगा। इसका मतलब ये हुआ गाइज कि यहाँ इसका जो एक्सिस होना चाहिए, एंगल ऑफ डिप का एक्सिस होना चाहिए, वो कहाँ पे होना चाहिए, पोल्स पे होना चाहिए। कहाँ पे होना चाहिए, पोल्स पे, यानी ऑप्शन नंबर क्या करेक्ट हो जाएगा, C option will be the correct one. आगे बढ़ते हैं गाइस, क्वेश्चन नंबर 32 पे आते हैं। तो 32 क्वेश्चन कह रहा है speed of rotation of dynamo is doubled. Okay, dynamo का स्पीड का रोटेशन डबल कर दिया गया है, तो इंड्यूस्ड ईएमएफ क्या होगा? अब बताओ, ये सब क्वेश्चन कोई बताने वाला क्वेश्चन है? चलिए ये सब तो आप लोग खुद बता दोगे, सिंपल सा क्वेश्चन है। क्या हो जाएगा guys, EMF will be also be doubled, EMF भी क्या हो जाएगा, डबल हो जाएगा। अभी जस्ट ऊपर भी मैंने एक्सप्लेन किया कि स्पीड के लिए प्रोपोर्शनल होता है ये ईएमएफ, तो स्पीड के प्रोपोर्शनल है उसके अकॉर्डिंग डबल हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है 33 नंबर की इस अरेंजमेंट में, जो फिगर का अरेंजमेंट है उसमें 5 ओम रेसिस्टर्स के थ्रू करंट कितना होगा, आप इसको कैलकुलेट करके निकालिए, इस वाले इस वाले रेसिस्टेंस के थ्रू कितना होगा गाइज। ओके, तो सबसे पहले तो आप ये ध्यान दो कि ये जो 5 ओम रेसिस्टर्स है इसमें दोनों ही बैटरी से करंट सप्लाई हो रहा है, इससे भी सप्लाई हो रहा है और इससे भी सप्लाई हो रहा है, दोनों से सप्लाई हो रहा है। ओके, तो चलिए कोई बात नहीं, दोनों से सप्लाई हो रहा है और भी अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है। हमको निकालना है करंट, तो करंट निकालना है तो जितने भी नंबर ऑफ ये सेल्स हैं सारे सेल्स देखो, क्योंकि क्योंकि इक्विवेलेंट सेल हैं तो हम डायरेक्ट एन वाला फार्मूला लगा देंगे। तो क्या हो जाएगा, number of cell into E M F upon क्या हो जाएगा, number of cell into resistance plus क्या हो जाएगा, इंटरनल रेसिस्टेंस। तो नंबर ऑफ सेल है दो, ईएमएफ कितना है हर एक सेल का, तो हर एक सेल का ईएमएफ है गाइस 12 वोल्ट।
तो 12 वोल्ट हमने लिख दिया by N, N into resistance, तो रेसिस्टेंस है 5 ओम का, तो 5 ओम कर दिए, एन टू है तो 2 कर दिया हमने, plus small R, small R यानी कि इंटरनल रेसिस्टेंस जो कि है 2, तो ये हो गया ऊपर में 24 गाइज, नीचे में हो गया ओवरऑल कैलकुलेट कर लो 12, यानी कि कैंसिल आउट कर लो तो ये आ जाएगा टू ओम, सॉरी टू एम्पियर, तो 2 ampere will be the correct answer, यानी कि ऑप्शन नंबर बी गाइज। चलिए आगे बढ़ जाते हैं इसी तरह से क्वेश्चन नंबर 34 पे। तो क्वेश्चन नंबर 34 कह रहा है कि the potential at the centre of the sphere, centre of a sphere पे जो पोटेंशियल होता है हॉलो स्फेरिक पे, ठीक है, वो रेडियस 10 सेंटीमीटर है, रेडियस हॉलो स्फेयर ये हो गया, रेडियस हो गया इसका 10 सेंटीमीटर, ओके। तो रेडियस 10 सेंटीमीटर होने के बाद अब आपसे क्वेश्चन ये अराइज किया जा रहा है कि यहाँ पर चार्ज पोटेंशियल का, अ, सेंटर पे, spherical, uh, potential at the centre, centre पे कितना होगा, अगर इसके सरफेस पे जो है, सरफेस पे जो है वो कितना है वोल्ट है, 70 वोल्ट है। तो, तो गाइज यहाँ सरफेस से अंदर भी 70 वोल्ट ही रहेगा, तो option number C will be the correct, क्योंकि यहाँ अंदर के ये रेडियस से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, चार्जेस तो स्प्रेडेड जो हैं वो आउटसाइड ही स्प्रेडेड है। ओके, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 35 पे। तो 35 में कह रहा है कि मीटर ब्रिज है, एक्सपेरिमेंट किया गया है, डिस्टेंस है 60 सेंटीमीटर पे बैलेंस हुआ है और, अ, कोई अननोन रेसिस्टेंस आर है और 8 ओम का रेसिस्टर्स है। तो when the position of these are interchange, अच्छा इंटरचेंज कर दिया गया है गाइस, ओके। आपने जान, जानते ही होंगे आप कि ये जो, अ, मीटर ब्रिज होता है वो किस तरह का होता है। तो मीटर ब्रिज का एक्सपेरिमेंट भी आप लोगों को करना था। तो इस तरह का एक मीटर ब्रिज होता है, इसमें एक स्केल लगा हुआ होता है यहाँ पे, ओके, और इस स्केल में हम लोग मेजरमेंट लेते हैं 1 2 3 से लेकर के, और यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट, अ, गैप होते हैं। एक गैप यहाँ पे होता है, दूसरा गैप जो है इसके राइट साइड में होता है, यहाँ पे दो गैप होते हैं। तो एक गैप के पास कोई रेसिस्टेंस बॉक्स लगा दो, रेसिस्टेंस बॉक्स, एक गैप के पास अननोन रेसिस्टेंस लगा दो, ऐसे लगाया जाता है। और बीच से कनेक्ट कर लो, क्या हमारा एमीटर वगैरह कनेक्ट कर लो, एमीटर, सॉरी गैल्वेनोमीटर कनेक्ट कर लो, और गैल्वेनोमीटर से एक पार्ट निकाल करके ले आओ, जॉकी में कनेक्ट कर लो। तो जॉकी से आप बैलेंस करोगे इसको, तो बैलेंस करने के बाद आपको बैलेंसिंग पॉइंट मिला था 60। अब इंटरचेंज कर दिया गया है तो क्या बैलेंसिंग पॉइंट मिलेगा, तो सिंपल सी बात है, पूरा स्केल रहता है 100 सेंटीमीटर का, इंटरचेंज करेंगे 60 पे, तो 60 का इंटरचेंजिंग पोजीशन क्या मिलेगा, 40, तो आंसर विल बी 40। इतना आसान सा क्वेश्चन है, देख रहे हो, मतलब क्वेश्चन कुछ है ही नहीं। आप अगर प्रैक्टिस एक बार अच्छे से कर लोगे बाबू, 2-4 पेपर्स का अगर आप प्रैक्टिस कर लेते हो तो you can score much more better, आप बहुत अच्छा स्कोरिंग कर सकोगे। ओके गाइज, चलिए आगे बढ़ते हैं विदाउट वेस्टिंग द टाइम। हाँ, क्वेश्चन नंबर 36 है। 36 कह रहा है गाइज कि अल्टरनेटिंग करंट, Alternating current can not be measured by DC meter. Alternating current DC meter से मेजर नहीं होता है, है ना, या नहीं हो सकता है, ऐसा कहा जा रहा है। तो क्यों, तो क्यों नहीं हो सकता गाइस? क्योंकि एवरेज वैल्यू जो हो जाएगा करंट का, करंट साइकिल का, वो क्या हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर ए। तो अल्टरनेटिंग करंट को अगर हम लोग डीसी एमीटर में जोड़ते हैं तो डीसी वाला एमीटर है, अल्टरनेटिंग करंट उसमें मिलेगा, तो जो करंट साइकिल बन रहा है यहाँ पे उसका एवरेज वैल्यू आ जाएगा ज़ीरो, इसलिए उसमें मेजर नहीं करते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं गाइस क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन पे। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन हमारा कह रहा है कि straight line conductor of length zero point four metre, okay, straight line conductor of length zero point four metre move किया है इतने स्पीड से, कितने स्पीड से, सेवन मीटर पर सेकेंड से, perpendicular to the magnetic field, magnetic field जो कि ज़ीरो पॉइंट नाइन का है, तो ईएमएफ क्या होगा? तो गाइज अगर ऐसे में हम लोग ईएमएफ निकालते हैं तो आप जानते होंगे कि ईएमएफ का वैल्यू क्या होता है, B into L into V होता है। तो बी का वैल्यू ज़ीरो पॉइंट नाइन पुट करो, एल लेंथ का वैल्यू ज़ीरो पॉइंट फोर पुट करो और वी का वैल्यू सेवन पुट करो। अब कैलकुलेट कर लो, कैलकुलेट करके जो आंसर आ जाएगा उसके अकॉर्डिंग आपका ऑप्शन हो जाएगा। तो मेरे हिसाब से आ जाना चाहिए कितना, आ, कैलकुलेट करते हैं अगर हम लोग तो आ, दो दो पॉइंट्स हैं यहाँ पे, तो तीन दो डिजिट का पॉइंट आ जाएगा, दो डिजिट का पॉइंट आ जाएगा, तो इसका मतलब आ जाना चाहिए सेवन फोर जो twenty eight, twenty eight into nine, twenty eight into nine, twenty two fifty two के आसपास में आना चाहिए। हाँ यही वाला आना चाहिए ऑप्शन गाइज, ये या ये हो सकता है, ये भी हो, हो सकता है, क्यों इसमें लेकिन एक ही डिजिट पॉइंट है, हाँ तो यही आना चाहिए, सी गाइज आना चाहिए। ओके, आप लोग इसको एक बार कैलकुलेट कर लोगे, बहुत ईजी सा कैलकुलेशन है, ज़ीरो पॉइंट नाइन और ये मल्टीप्लाई बस करना है। अगला क्वेश्चन है गाइज thirty eight number, thirty eight number question कर रहा है the mu naught is known as, mu naught को किस नाम से जाना जाता है? तो म्यू नॉट को जाना जाता है एब्सोल्यूट परमिटिविटी के नाम से गाइज। अगला क्वेश्चन है in series R L C circuit R is equal to इतना, एल इज इक्वल टू इतना, सी इज इक्वल टू इतना, सबका वैल्यूज अलग अलग दिया हुआ है। अब वैल्यूज दे करके आपको कैलकुलेट करने कहा गया है कि इन इम्पेडेंस वगैरह क्या होगा, इंडक्टिव रिएक्टेंस एक्सएल क्या होगा और कैपेसिटिव रिएक्टेंस एक्ससी क्या होगा और जेड क्या होगा, तीनों चीज़ें आपको निकालने कही गई है। चलिए सबसे पहले एक्सएल ही निकालते हैं। तो आप एक्सएल कैलकुलेट करोगे तो एक्सएल कैलकुलेट करने का क्या फार्मूला, कैलकुलेट करने का फार्मूला वन अपॉन ओमेगा एल है ना, सॉरी ये one upon omega C, C मैंने लिख दिया, एक मिनट गाइस, ये सी कैपेसिटेंस के लिए होता है, एक्स सी के लिए होता है। तो एक्स एल के लिए क्या होगा, ओमेगा इंटू एल हो जाएगा। तो ओमेगा कितना है हमारा भाई, ओमेगा यानी कि frequency, frequency omega is equal to दिया हुआ है टेन थाउजेंड रेडियन पर सेकेंड, तो ओमेगा का मैंने ले लिया टेन थाउजेंड, एक दो तीन चार zero, okay. And L, L का वैल्यू क्या दिया है, एल का वैल्यू दिया गया है sixty M H, M M मतलब मिली, तो मिली के लिए ten to the power minus three हो गया।
तो ten to the power minus three से एक दो तीन जीरो ख़त्म हो जाएगा गाइज, बाकी बचेगा सिक्स हंड्रेड। तो सिक्स हंड्रेड ऑप्शंस किस में है, यहाँ नहीं है, यहाँ नहीं है, यहाँ नहीं है, ए में है। तो guys A will be the correct answer, simple सी बात है। अब बाकी कैलकुलेट करने की ज़रूरत ही नहीं, जब पहला ही पार्ट मैच कर गया तो छोड़ दो उतना ही पे। अब एक्सएल के साथ साथ आपको एक्स सी भी देखिए कैलकुलेट करना होता है, जेड भी कैलकुलेट करना होता है। और यही चीज़ आप जो अभी से जैसे ये, ये जो प्रैक्टिस कर रहे हो, ये प्रैक्टिस आपको आगे चल के बहुत काम देने वाला है। जब भी आप आगे गवर्नमेंट का तैयारी करोगे, like S S C C G L type आप तैयारी करोगे, तो सी जी एल जो होता है वो ग्रेजुएट लेवल की तैयारी होती है, और, अ, ग्रेजुएट लेवल की तैयारी होती है तो उसमें आपको ट्वेल्थ लेवल तक का क्वेश्चन ईजिली पूछा जाता है। तो ट्वेल्थ लेवल तक का कभी क्वेश्चन पूछा जाएगा तो उसमें कई बार ऑप्शंस आप क्या देखोगे कि यहाँ भी सिक्स हंड्रेड, यहाँ भी सिक्स हंड्रेड, यहाँ भी सिक्स हंड्रेड, तीनों चारों में सिक्स हंड्रेड मिलेगा। तो आपको ये भी कैलकुलेट करना होगा, ये भी करना होगा, ये भी करना होगा। इसमें तो एक ही कैलकुलेट करके आपका आंसर्स मिल गया, और उसमें जब तक तीनों नहीं कैलकुलेट करोगे तो नहीं होगा। तो अभी से प्रैक्टिस अगर आपको रहेगा तो ये आपका इम्प्रूव करेगा पूरा स्टडी गाइज। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं, कोई टाइम वेस्ट ज़्यादा नहीं करते हैं गाइज। क्वेश्चन नंबर फोर्टी है, इलेक्ट्रिक करंट जो है गिवन सर्किट में कितना होगा। ये कोई गिवन सर्किट है, इसमें इलेक्ट्रिक करंट कितना होगा। तो बहुत आसान सा क्वेश्चन है, ये तो टेंथ का बच्चा बना लेगा, टेंथ टाइप का क्वेश्चन है। देखो सिक्स ओम सिक्स ओम, ये दोनों जो हमारा रेसिस्टेंस हो गया, ये दोनों, ये दोनों सीरीज में हो गया, तो सिक्स एंड सिक्स मिला करके हो गया ट्वेल्व ओम। ओके, बट ये जो ट्वेल्व ओम है वो इस वाले थ्री ओम के साथ गाइज हो जाएगा कैसे कंडीशन में, पैरेलल कंडीशन में। तो one upon twelve plus one upon three करके ऐड करोगे तो ट्वेल्व एलसीएम आ जाएगा, ये हो जाएगा वन प्लस फोर यानी कि आ जाएगा, अ, ट्वेल्व अपॉन फाइव। मतलब ये रेसिप्रोकल भी होगा ना, क्योंकि ये वन अपॉन आर का वैल्यू है, तो आर का वैल्यू लेंगे तो यहाँ से रेसिप्रोकल भी हो जाएगा, तो हो जाएगा ट्वेल्व अपॉन फाइव। तो ट्वेल्व अपॉन फाइव हो जाएगा गाइज, यानी कि आ जाएगा ये कितना, one point, sorry, two point, two point four आ जाएगा। अब ये टू पॉइंट फोर और पोटेंशियल है फोर पॉइंट एट, तो इसका रेशियो क्या आ जाएगा टू एम्पियर। तो two ampere will be the correct answer. चलिए आगे बढ़ते हैं गाइस, अगला क्वेश्चन है फोर्टी वन नंबर क्वेश्चन है ना। कोशिश कर रहा हूँ मैं जल्दी ही ख़त्म करने का, जितना जल्दी ख़त्म हो जाएगा उस उतना ही अच्छा रहेगा आपके लिए। कहा जा रहा है इन इंडिया इलेक्ट्रिसिटी जो सप्लाई होता है टू ट्वेंटी वोल्ट पे होता है, जबकि यूएसए में वन हंड्रेड टेन वोल्ट पे होता है। तो यहाँ रेसिस्टेंस है सिक्सटी वॉट है ना, तो, अ, यहाँ सिक्सटी वॉट है, तो उसी सिक्सटी वॉट को यूएसए में करेंगे तो रेसिस्टेंस उसके लिए क्या रहेगा, यहाँ आर रेसिस्टेंस है तो। ओके गाइस, तो चलिए देखिए यहाँ रेसिस्टेंस के फॉर्म में आपको पावर को कैलकुलेट करना होगा, पावर को कैलकुलेट करना होगा रेसिस्टेंस एंड पोटेंशियल के टर्म में। तो इसके फॉर्म में होता है वी स्क्वायर अपॉन आर, तो V square upon R is equal to V square upon R लेंगे, मतलब एक इंडिया वाला, ये इंडिया वाला और ये वाला किसके लिए, यूएसए वाला।
चलिए, तो इंडिया वाले में पोटेंशियल कितना है भाई, तो 220 है, तो 220 इंटू 220 दो बार पुट किया हमने, आर को आर छोड़ दिया है ना, क्योंकि रेसिस्टेंस आर ही कहा गया है। और वही 60 वाट वाला बल्ब सेम यूएसए में यूज़ किया गया 110 पे, तो 110 इंटू 110 बाई यूएसए वाला आर, यही आर जो हमको कैलकुलेट करना है, ये यूएसए वाला कैलकुलेट करना है गाइस। तो 110 से इसको कैंसिल आउट कर लो 2 टाइम, ये भी 110 से कैंसिल आउट कर लो 2 टाइम, तो यूएसए वाला आर क्या आ जाना चाहिए, आर अपॉन फोर आ जाना चाहिए, ऊपर टू टू जब फोर होगा ना, तो आर अपॉन फोर हो जाना चाहिए। देखो गाइज, कहीं कहीं पे मैं थोड़ा सा ज़्यादा फास्ट भी हो जा रहा हूँ, ओके, तो ज़्यादा फास्ट अगर आपको लग रहा है मेरा, अ, स्टडी, तो ज़्यादा फास्ट अगर आपको लग रहा है मेरा, अ, स्टडी, तो आप क्या करना, वीडियो को थोड़ा पॉइंट सेवन एक्स पे करके देख लेना, तो आपको थोड़ा इजी लगेगा। या वीडियो को आप रिपीट करके भी देख सकते हो गाइस, रिपीटेशन से आपका सारा प्रॉब्लम, सारा डाउट जो होगा सॉल्व हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं गाइस। तो अगला है हमारा क्वेश्चन नंबर 42। तो क्वेश्चन नंबर 42 में कहा जा रहा है आपको कि एन इलेक्ट्रिक डाइपोल, एक इलेक्ट्रिक डाइपोल है जिसका डाइपोल मोमेंट इतना है four into ten to the power minus nine coulomb per metre, और 30 डिग्री पे है, ओके, 30 डिग्री पे भी है, और मैग्नीट्यूड ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड इतना है। कैलकुलेट करना है टॉर्क, डाइपोल का जो टॉर्क होता है वो टॉर्क आपको कैलकुलेट करना है, ओके। तो टॉर्क कैलकुलेट करना है, तो टॉर्क के लिए क्या होगा formula, as you know, dipole into electric field into क्या, अगर एंगल गिवन हो तो साइन थीटा। तो डाइपोल का वैल्यू दिया हुआ ही है आपका four into ten to the power minus nine, electric field का दिया हुआ ही है five into ten to the power four, और इंटू साइन थर्टी डिग्री। तो साइन थर्टी डिग्री का वैल्यू क्या होता है, है ना, यहाँ से आप पुट कर लो तो साइन थर्टी डिग्री का वैल्यू होता है वन अपॉइंट टू। अब आप कैलकुलेट इजीली कर सकते हो गाइस, सिंपल सी बात है। कैलकुलेट करके क्या आंसर आ जाना चाहिए, ये तो five ten to the power four और ten to the power nine minus nine हटाएंगे तो ten to the power minus five बचेगा, है ना, और बाकी ये दो से ये दो टाइम में कट जाएगा, टू फाइव या टेन भी इधर से भी हो गया, मतलब यहाँ पे बच जाना चाहिए ten to the power minus four. तो ten to the power minus four कौन सा ऑप्शन है, कोई नहीं है, हाँ यहाँ है, यहाँ है, हाँ तो ये, ये वाला हो जाएगा गाइस, ये one point zero into ten to power minus four, यानी direct ten to the power minus four भी कर सकते हो। इसमें तो थ्री पॉइंट फाइव है तो ये नहीं हो सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 43 पे गाइस, है ना। आज लगता है 55 क्वेश्चंस हैं, तो अभी दस, दस क्वेश्चन लगभग और बचे हुए हैं। कोशिश कर रहा हूँ मैं जल्दी ही ख़त्म करने का, तभी तो मैं ज़्यादा टाइम नहीं दे रहा हूँ किसी क्वेश्चन पे, ओके।
चलिए तो अगला क्वेश्चन है, two infinitely long wire carries the current in opposite direction. Okay, दो इनफाइनाइटली है, अपोजिट डायरेक्शन में करंट को कैरी कर रहा है। Then the field at the point P lying the midway, midway में कोई पॉइंट है P, वहाँ पर लाई कर रहा है, तो वहाँ पे फील्ड क्या होगा? ओके, तो फील्ड क्या होगा? Square of the field, half of the field, zero, twice of the, twice हो जाएगा गाइस, क्योंकि दोनों ही तरफ से करंट आ रहे हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर 244 आते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 44 पे क्या कर रहा है, the force between the two magnetic poles is F. Okay, and if the distance between the poles and the pole strength of each pole is doubled, distance को भी डबल कर दिया गया एंड पोल का जो स्ट्रेंथ था वो भी डबल कर दिया गया, देन द फोर्स क्या, फोर्स तब जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, that is the question guys. Okay, तो चलिए हम लोग आगे कैलकुलेट करके देखते हैं कि इसके अकॉर्डिंग क्या आ जाएगा। तो आप जानते हो जैसा कि कि मैं जब भी फोर्स वगैरह निकाला जाए तो फोर्स के लिए क्या हो जाता है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाता है Q one Q two upon R square के, है ना। तो क्यू वन क्यू टू हो जाता है चार्ज के अकॉर्डिंग, दो दोनों चार्ज हैं उसके अकॉर्डिंग। तो चार्ज जो है इस पर पोल्स जो क्रिएट किया गया है उसके अकॉर्डिंग है गाइस। तो चार्जेस को भी डबल किए गए हैं, मतलब टू क्यू टू क्यू हो गया, और डिस्टेंस को भी डबल किया गया है, मतलब कि टू आर का स्क्वायर हो गया। तो टू आर का स्क्वायर गाइज हो जाएगा two R into two R. तो यहाँ से स्क्वायर मैं हटा दूँ और हटा करके अगर मैं लिख दूँ टू आर, तब तो आपको कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। अब दिक्कत नहीं है तो अब देखिए यहाँ से क्या होगा, टू से ये टू कैंसिल एंड ये टू से ये टू कैंसिल, रिमेनिंग देख लो आप सेम पहले वाला टर्म बच गया, जो पहले वाला टर्म था वही बच जाएगा, क्यू इंटू क्यू यानी क्यू वन क्यू टू और आर इंटू आर यानी आर स्क्वायर. तो इसका मतलब बाद में भी जो फोर्स रहेगा वो क्या रहेगा, सेम रहेगा, एफ ही फोर्स रहेगा। अभी अगर एफ फोर्स है तो बाद में भी फोर्स क्या रह जाएगा, एफ रह जाएगा। आगे बढ़ते हैं गाइज, अब आगे आ गया है एसर्शन रीजन। तो देखिए यहाँ पे बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है एसर्शन रीजन का। एसर्शन रीजन में आपको क्या ध्यान में रखना होता है, एसर्शन रीजन में आपको ध्यान में रखना होता है कि कौन सा करेक्ट एक्सप्लेनेशन है या नहीं। सबसे इम्पॉर्टेंट यहीं पे होता है। एसर्शन को आप ट्रू या फॉल्स तो देख लेते हो, दिक्कत होती है कि उसका करेक्ट एक्सप्लेनेशन है कि नहीं ये जानने में। क्योंकि देखो ऑप्शन कैसे हैं, ऑप्शन कुछ इस तरह से है गाइज। पहला ऑप्शन है कि जब दोनों करेक्ट हो, एसर्शन एंड रीजन दोनों, तो ऑप्शन ए के साथ जाओगे। दोनों ट्रू हो, है ना, reason reason but but reason is not the correct explanation, correct explanation नहीं हो, है ना, तो आपका क्या आ जाएगा, ऑप्शन बी हो जाएगा। ओके, ध्यान में रखें। और सी हो जाएगा जब एसर्शन ट्रू हो रीजन फॉल्स हो, और डी हो जाएगा जब एसर्शन फॉल्स हो रीजन ट्रू हो। तो चलिए पढ़ के देखते हैं।
आप पढ़ने के बाद पता चलेगा कि हाँ यहाँ पे क्या-क्या क्वेश्चन कहा जा रहा है। ओके, तो कहा जा रहा है यहाँ पे कि electric potential, electric potential of the earth is taken zero. Electric potential earth का क्या लिया गया है, ज़ीरो। तो एसर्शन ही तो रॉन्ग हो गया गाइज, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल अर्थ का ज़ीरो हम लोग तो नहीं ले सकते हैं, है ना, क्योंकि पोटेंशियल ऑफ द अर्थ का ज़ीरो लेंगे तो फिर कैपेसिटेंस क्या आएगा, कैपेसिटेंस भले ही ज़ीरो लिया जाएगा, पोटेंशियल ज़ीरो नहीं लिया जाएगा, है ना। इलेक्ट्रिक पोटेंशियल को ज़ीरो हम लोग लेंगे तभी ना जब कैपेसिटेंस जो है ये हो। तो इसका मतलब यहाँ पे तो पहला एसर्शन क्या है गाइज, एसर्शन लिखा हुआ है electric potential of earth is taken at zero. Okay चलिए ठीक है, एसर्शन ट्रू है। दूसरा है no electric field exist on the earth surface, ये वाला स्टेटमेंट देखिए हो गया रॉन्ग, है ना, इलेक्ट्रिक फील्ड एग्जिस्ट नहीं करना, ये रॉन्ग हो गया। कहा गया है पहला जो एसर्शन, एसर्शन जो दिया गया है वो कि पोटेंशियल जीरो होता है। हाँ होता है पोटेंशियल जीरो, लेकिन ये पोटेंशियल जीरो किसकी वजह से होता है, ये पोटेंशियल जीरो होता है कैपेसिटेंस की वजह से। किसकी वजह से गाइज, कैपेसिटेंस की वजह से होता है, क्योंकि कैपेसिटेंस जो होता है अर्थ का वो बहुत ही लार्ज होता है, बहुत ही लार्ज होता है। तो जब आप पुट करोगे V is equal to Q upon C, तो Q बहुत लार्ज है, बहुत बड़ा है, तो बहुत बड़ा है तो इसके अकॉर्डिंग इसका जो, अ, वैल्यू पुट करेंगे Q अपॉन C का, वो नियरली नियरली इक्वल टू जीरो आएगा। तो एसर्शन तो करेक्ट हुआ बट रीजन फॉल्स हो गया। तो assertion correct and reason false, यानी कि option number C, assertion correct हो गया एंड रीजन क्या हो गया गाइज, फॉल्स हो गया। Assertion is true, reason is false. चलिए आगे बढ़ते हैं गाइज क्वेश्चन नंबर 46 पे, है ना। अब यहाँ से कुछ क्वेश्चन एसर्शन रीजन के ही हैं तो इनको जल्दी से ख़त्म कर लिया जाए। तो अगला क्वेश्चन है एसर्शन का कि एसर्शन बोला जा रहा है आपका गाइज यहाँ पे, ठीक है, 46 नंबर क्वेश्चन में कि if a compass needle is kept at a magnetic north pole of the earth, the compass needle may stay in any direction. Okay, compass का नीडल जो कि यूजुअली नॉर्थ के ही डायरेक्शन में इंडिकेट करता है, और उसको कह रहा है कि हम नॉर्थ पोल पे ही, अर्थ के नॉर्थ पोल पे ही चले गए हैं। ओके, अर्थ के नॉर्थ पोल पे ही चले गए हैं, तो वहाँ पर क्या होगा, तो क्या कोई भी डायरेक्शन शो करेगा? यस ऑफ कोर्स शो करेगा, क्योंकि आप नॉर्थ पोल पे ही हो तो आपको वहाँ पे तो इधर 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 हर जगह का लोकेशन नॉर्थ ही मिलेगा, नॉर्थ पोल पे ही जब हम पहुँच गए तो। ओके, तो इसके अकॉर्डिंग ये तो पहला स्टेटमेंट एकदम ट्रू लग रहा है, एसर्शन ट्रू लग रहा है। रीज़न क्या देखिए दे रहा है, रीज़न को अब हम लोग पढ़ते हैं। रीज़न कह रहा है dip needle will stay vertical at the north pole. Dip needle जो होगा वो वर्टिकल होगा नॉर्थ पोल पे।
नॉर्थ पोल पे। तो ये भी सही है, डिप निडल वर्टिकल तो हो जाएगा नॉर्थ पोल पे, क्योंकि पोल पे जाते हैं तो अभी अभी आप ऊपर भी एक क्वेश्चन किए थे कि पोल पे ही आपका 90 डिग्री होता है डिप, एंगल ऑफ डिप जब, जब भी कभी भी होता है तो, तो 90 डिग्री तो हो जाएगा, ये भी सही है। बट गाइज ये इसका एक्सप्लेनेशन ये नहीं दे रहा है, ये एक्सप्लेनेशन ये होना चाहिए था यहाँ पर कि कंपास में, मैग्नेटिक कंपास में निडल एनी डायरेक्शन में इसलिए स्टे कर गया क्योंकि वहाँ का पोल ही नॉर्थ पोल है, और जब पोल ही नॉर्थ है मतलब सब जगह का एरिया ही नॉर्थ है, तो वहाँ पे डेफिनेटली कंपास का कोई डायरेक्शन क्या होगा, सो नहीं होगा। यानी कि इसमें, आ, एसर्शन भी ट्रू है, रीज़न भी ट्रू है, बट ये करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है। तो कौन सा ऑप्शन हो जाना चाहिए गाइज, ऑप्शन नंबर बी हो जाना चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर, अ, 47 पे। 47 का रहा है एसर्शन में, piece of copper and similar piece of a stone are dropped simultaneously from a higher height near the earth surface, both touch the ground at same time. Copper का पीस है और small piece of a stone है, दोनों को ड्रॉप किया गया है, क्या दोनों जो है सेम टाइम में टच करेगा? तो गाइज यहाँ पे हमको तो यही वाला रीजन एसर्शन ही रॉन्ग लग रहा है। ये सेम टाइम में तब टच करेगा ना जब उसको वैक्यूम में गिराओगे, यहाँ तो वैक्यूम की कोई बात नहीं की गई है, इसका मतलब एसर्शन ही यहाँ तो रॉन्ग लग रहा है। और अगर एसर्शन ही रॉन्ग है तब तो आप डायरेक्ट डी ऑप्शन के साथ जा सकते हो, लेकिन पहले एक बार रीजन पढ़ लो। रीजन कह रहा है there is no effect of earth's magnetic field on the motion of the body. Magnetic field का रिलेशन देखो ले रहा है, फ्रीली फॉलिंग बॉडी है और मैग्नेटिक फील्ड का, ग्रेविटी का रिलेशन लेना चाहिए ना। मतलब सिंपल सी बात है, एसर्शन जो है फॉल्स हो जाएगा, रीजन भी यहाँ पे क्या हो जाएगा, फॉल्स हो जाएगा। यानी ऑप्शन नंबर हमें किसके साथ जाना चाहिए, डी के साथ जाना चाहिए। 48 नंबर क्वेश्चन पे आते हैं गाइस। कहा जा रहा है assertion Faraday's law are the consequence of the conservation of energy. हाँ है, फैराडे लॉ भी है, कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी को ही एक्सप्लेन करता है लगभग लगभग। और रीजन कहा जा रहा है कि in a purely resistive AC circuit, purely resistive AC circuit में क्या होता है, तो प्योरली रेसिस्टिव एसी सर्किट में कहता है कि current lags behind the EMF phase. तो एसी सर्किट अगर रहा और रेसिस्टेंस के साथ रहा एसी सर्किट, तो करंट, करंट जो है ईएमएफ के पीछे हो जाएगा। तो नहीं गाइज, करंट तो ईएमएफ के प्रोपोर्शनल होगा, पीछे तो इसका नहीं होगा। प्रोपोर्शनल होगा मतलब कि रीजन यहाँ पे फॉल्स है, एसर्शन ट्रू है। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाना चाहिए, ऑप्शन नंबर सी हो जाना चाहिए। चलिए गाइज क्वेश्चन नंबर 49 पे आते हैं। ओके, हम लोग जल्दी ही आगे मूव कर रहे हैं, अब ज़्यादा क्वेश्चंस नहीं बचे हैं आपके, 5-6 क्वेश्चंस ही और बचे हैं, है ना। चलिए, तो एसर्शन है गाइज, यहाँ पे कहा जा रहा है कि मेटालिक शील्ड है हॉलो सेल का और बिल्ड किया हुआ है to block the electric field. Electric field को ब्लॉक करने के लिए, इलेक्ट्रिक फील्ड को रोकने के लिए मेटालिक सेल बनाया गया है, हॉलो सेल जैसा, खाली जैसा बनाया गया।
ओके ठीक है, बनाया गया जान लिए। और अब बनाया गया है तो इसमें क्या है आगे, ये तो एसर्शन में तो कोई कंटेंट ही नहीं है, एसर्शन में तो सिर्फ सिर्फ कहा जा रहा है कि ऐसा बनाया गया है, तो बनाया गया है तो वो तो सही होगा ना, एसर्शन में कोई फैक्ट नहीं दिया है ना, तो फैक्ट नहीं दिया तो ये तो सही है, तो यहाँ पे एसर्शन सही है, मतलब एसर्शन इज फॉल्स वाला ऑप्शन ख़त्म हो जाता है, बाकी अभी ऑप्शन है। अब रीजन पढ़ लो, रीजन कह रहा है in hollow spherical shield the electric field inside it is zero at every point. सही बात है ये भी गाइस कि इनसाइड में ज़ीरो हो जाता है, इसलिए अगर आप एक हॉलो सेल बना देते हो तो वो इलेक्ट्रिक फील्ड को ब्लॉक कर सकेगा, है ना, बिल्कुल कर सकेगा। तो इसका एसर्शन रीजन दोनों सही है और इसका करेक्ट एक्सप्लेनेशन भी है गाइस। मतलब क्वेश्चन क्या कहा फिर से आप समझो, कहीं पे से इलेक्ट्रिक फील्ड आ रहा था तो इस इलेक्ट्रिक फील्ड को रोकने के लिए एक मेटेलिक हॉलो स्फेयर बनाया, हॉलो हॉलो खाली बनाया गया, खाली खोखला। क्यों बनाया गया? क्योंकि अगर इधर से इलेक्ट्रिक फील्ड आता भी है तो स्फेयर के पार्ट्स के चारों साइड में आएगा, अंदर तो नहीं आएगा। अंदर जो नेट इलेक्ट्रिक फील्ड होगा अंदर, वो नेट इलेक्ट्रिक फील्ड अंदर वाला क्या हो जाएगा, हमेशा ही ज़ीरो होगा गाइस, ज़ीरो। क्यों होगा आप जानते ही हो, हॉलो स्फेयर के अंदर ज़ीरो हो जाता है गॉसियन सरफेस के अकॉर्डिंग, आपको पढ़े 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 ही हैं आप तो। तो option number A will be the correct answer. चलिए आगे बढ़ते हैं गाइस, क्वेश्चन नंबर 51, 52, अब कुछ ही क्वेश्चंस आपके रह गए हैं, आ, मतलब लगता है 55 क्वेश्चंस हैं टोटल ऑल टुगेदर, तो 5 क्वेश्चंस और बच गए हैं। सेक्शन सी ऐसे भी लिखा हुआ अटेम्प्ट एनी 5 क्वेश्चन, तो चलिए 5 क्वेश्चंस लास्ट के जो हैं वो देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर अगला है जो हमारा 4 पॉइंट चार्जेज है, Q minus Q two Q capital two Q, okay place किया गया है each corner of the square पे। The relation between the Q and Q for which the potential at the centre of the square is zero. Okay, square का ये पूरा पार्ट है गाइज, इसमें minus Q minus small Q two Q और कैपिटल टू क्यू ऐसे रखा गया है। और सेंटर पे हमको जो बी यानी कि पोटेंशियल चाहिए वो पोटेंशियल क्या चाहिए, ज़ीरो चाहिए। तो पोटेंशियल ज़ीरो चाहिए, तो अब हम लोग देखते हैं कि सेंटर पे क्या आ जाएगा पोटेंशियल, और स्क्वायर के साइड पे रखा गया है, तो स्क्वायर के साइड पे रखा गया है तो इसके अकॉर्डिंग हम लोग ले सकते हैं इसका value A by two, A by two करके ले सकते हैं। अगर इस डिस्टेंस, इस डिस्टेंस को ए मानते हैं तो यहाँ का distance A by two, A by two करके ऐसे लिया जा सकता है गाइज, है ना। तो खैर जो भी हो, अगर आप लेकर के ओवरऑल टोटल सॉल्व करोगे तो आपको सॉल्व करने के बाद यही मिलेगा कि Q minus Q, Q capital Q वाला Q हो गया यहाँ से, ये भी माइनस में माइनस Q, फिर प्लस, प्लस में टू क्यू, फिर प्लस में टू कैपिटल क्यू, ये टोटल क्या हो जाना चाहिए, ज़ीरो हो जाना चाहिए, क्योंकि बाई में जो भी रेडियस का स्क्वायर वगैरह आप जो भी टर्म लोगे वो तो ज़ीरो की तरफ भेज करके कैंसिल आउट हो जाएगा। तो आपका यहाँ से सॉल्व होके बच जाएगा, क्या बच जाएगा गाइज, बच जाएगा Q Is Q plus capital Q is equal to zero, small q small q plus capital Q is equal to zero. और ऐसा ज़ीरो होना मतलब कि इसको आप अब इधर भेज दो तो इधर भेज दोगे तो आ जाएगा small q is equal to minus capital Q, या minus Q is equal to small capital Q. तो क्यू क्यू बराबर है, हाँ बराबर, नहीं नहीं नहीं, बस साइन में अलग है, अलग है, साइन में अलग है, जो पॉजिटिव नेगेटिव साइन है उसमें अलग है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा गाइज। ओके, आगे बढ़ते हैं। ओके गाइस, तो क्वेश्चन नंबर 51 है, in the following figure the two charges Q2 and Q3 are uh, placed along the y-axis and net electric force on x-axis on charge Q1 uh, Q1 fixed along x-axis. A positive charge Q is placed at x is equal to 0. Okay, तो क्या कहा गया है गाइस, देखिए कि कहा गया है Q2 and Q3 दो चार्जेज हैं जो बाई एक्सिस पे हैं, एक Q1 है, नेट इलेक्ट्रिक फोर्स ये लगा रहे हैं x axis की तरफ लगा रहे हैं, और इसी x axis पे एक चार्ज कैपिटल Q को ला के रखा गया है। तो कैपिटल Q के साथ क्या होगा, तो सिंपल सी बात है गाइस, कैपिटल Q पे इधर फोर्स लगेगा, इधर फोर्स लगेगा दोनों चार्ज के कारण, और बीच वाले Q1 के कारण यहाँ लगेगा, तो ये कंटिन्यूअसली आगे की ओर बढ़ता जाएगा। तो shall increase along, shall increase along positive x axis, हाँ यही ऑप्शन सही हो जाएगा, option number A will be the correct. आगे बढ़ते हैं, दो तीन चार क्वेश्चन और हैं यहाँ पे, 52 से 55 नंबर क्वेश्चन। इसमें आपको पहले कुछ टेक्स्ट दिया गया है, आप इस टेक्स्ट वगैरह को पढ़ लेना, पढ़ने से क्या होता है कि कुछ आंसर्स करने में इजी होता है। चलिए अब देखिए, हम तो डायरेक्ट यहाँ बता रहे हैं क्योंकि हम तो ऑलरेडी जान ही रहे हैं इन सारी चीज़ों को। तो 52 नंबर क्वेश्चन का रहा है guys, an example of non ohmic resistance is. Non ohmic resistance क्या है? Carbon resistance? No, carbon resistance तो ओमिक रेसिस्टेंस है, ये ओम्स लॉ को फॉलो करता है, ये टंगस्टन भी ओम्स लॉ को फॉलो करता है, कॉपर भी ओम्स लॉ को फॉलो करता है, डायोड नहीं करता है गाइस। तो डायोड ही जो होगा आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है guys, current is which type of quantity. तो करंट तो होता है हमारा tensor quantity, as you know, ना तो वेक्टर ना तो स्केलर, टेंसर क्वांटिटी, तो नन ऑफ दीज के साथ जा सकते हो, या फिर आप स्केलर क्वांटिटी भी बोल सकते हो गाइज कहीं कहीं पे, क्योंकि ये स्केलर जैसा भी वैल्यू देता है और ये अलजेब्रिकली ऐड किया जाता है। ओके, आगे क्वेश्चन नंबर 54 पे आते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 54 कह रहा है इन करंट कैरिंग कंडक्टर, कोई करंट कैरिंग कंडक्टर है तो इसमें जो नेट चार्ज होगा, चार्ज वो क्या होगा? तो नेट चार्ज हो जाएगा जीरो, क्योंकि ये तो मूविंग चार्ज होता है ना, इसमें मूविंग तो मूव कर रहा है, अंदर नेट चार्ज क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा।
And last one question of the PDF, इस पूरे पीडीएफ का लास्ट क्वेश्चन है गाइज। तो ये जिस तरह से मैंने ये पीडीएफ आपको दिया है और इसका पूरा सारा आंसर्स मैंने एक्सप्लेन किया है, सिमिलरली टू डैट आज इसी वीडियो के लिंक में आपको एक और पीडीएफ जो है दिया हुआ है। आप उस पीडीएफ को भी सॉल्व करोगे, घर जाके सॉल्व करके आप देखोगे आराम से बैठ के, है ना, कि आप कितना आंसर्स कर पाते हो, और उसका भी वीडियोज़ मैं इसी तरह से बना के दे दूंगा। तो इस क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि if the current which value is assumed to be flowing from the circuit positive terminal to negative terminal, positive से नेगेटिव की तरफ कोई करंट फ्लो करता है तो उस करंट को क्या कहा जाता है? उस करंट को कहा जाता है गाइस कन्वेंशनल करंट। बहुत ही सिंपल सा आंसर है। तो that's all about this guys. ये पूरा हमारा चैप्टर का एक्सप्लेनेशन था, चैप्टर नहीं, इस पीडीएफ का एक्सप्लेनेशन था गाइस। तो आई होप सो आप इसको लाइक किए होंगे, है ना, और वीडियो को भी लाइक कर दीजिए, चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब, फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर दीजिए। और गाइज टेलीग्राम का जो लिंक है हमारे टेलीग्राम पे आप Ammo Scire सर्च करोगे तो ऑटोमेटिकली वहाँ चैनल आ जाएगा। तो उस पर भी मैंने पीडीएफ दे रखा है, वहाँ से आपको पीडीएफ मिल जाते हैं, नोट्स मिल जाते हैं, है ना, और भी एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशंस मिल जाता है आने वाले कोर्सेज़ के लिए। तो आप वहाँ पे जो है हमें सब्सक्राइब ज़रूर कर लो। ओके, तो दैट्स ऑल। तब तक के लिए take care students, bye bye, thank you.